दोस्तों अगर आप एयरटेल thanks application के यूज़र हैं तो देखिए एयरटेल thanks application में कुछ नए क्रेडिट कार्ड आए हैं। मैं इस वीडियो में लाइव दिखाने वाला हूं कि कौन सा कार्ड है और कैसे apply करना है। तो देखिए यहां पर एयरटेल thanks application को अपडेट कर लीजिएगा, उसके बाद उसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने के लिए मिल जाएगा। अभी आपको क्या करना है, नीचे देखिए कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं, इसमें पे का ऑप्शन है, पे वाले ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे। जैसे ही पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आएगा। आपको जो है ऊपर स्क्रॉल करके जाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे airtel finance में देखिए यहाँ पर airtel finance लिखा हुआ है। उसके बाद फर्स्ट ऑप्शन क्रेडिट कार्ड है, पर्सनल लोन वगैरह है। तो देखिए यहाँ पे दे रहा है कि get credit card up to Rs five lakh limit के बारे में बोल रहा है। यहाँ पर दे रहा है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड apply करते हैं तो पाँच लाख तक लिमिट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर देखते हैं कि कौन सा कार्ड अभी आया है। पहले क्या होता था कि एयरटेल thanks application में ना एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड दिखाई देता था। अब यहाँ पर जो है कुछ कार्ड जो है ऐड किए गए हैं और बहुत सारा कार्ड यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा आपको। तो क्या करना है, देखिए यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं, क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन को। उसके बाद थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपको इंतजार करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड्स का ऑप्शन खुल के आ जाएगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे कि सबसे पहले H D F C bank का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड है, उसके बाद टाटा न्यू क्रेडिट कार्ड है, उसके बाद देखिए यहाँ पर शॉपर स्टॉप जो है H D F C bank वाला क्रेडिट कार्ड है वो भी है। और भी बहुत सारे कार्ड नीचे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे मनी बैक क्रेडिट कार्ड है, इंडियन ऑयल क्रेडिट कार्ड है, उसके बाद ये जो है स्विगी का क्रेडिट कार्ड है, फिर एस बी आई के तरफ से भी यहाँ पर कार्ड जो है रखा गया है। उसके बाद जो है बहुत सारा जो है यहाँ पे कार्ड अभी लाया गया। पहले क्या होता था कि सिर्फ एक ही कार्ड आपको दिखता था, Airtel Axis bank credit card. अभी यहाँ पर जो है ना कार्ड बहुत सारे आ गए हैं और यहाँ पे बोल रहा है कि जो है आपको पाँच लाख तक लिमिट मिल सकता है। देखिए एक चीज़ यहाँ पर और है कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से अगर आप क्रेडिट कार्ड apply करते हैं तो जो है क्रेडिट कार्ड अप्रूव्ड होने का चांस ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि ये जो है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइड कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह के कार्ड जो है आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप कोई भी कार्ड लेना चाहते हैं तो apply करने का प्रोसीजर क्या होगा यहाँ पर, कि जैसे मान लीजिए कि मैं इस कार्ड को H D F C bank Millennia credit card को क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस के बारे में बता रहा कि हज़ार रुपया है। उसके बाद बहुत सारा इसमें cashback benefit and feature के बारे में नीचे दिया हुआ है, आप चाहे तो इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। उसके बाद apply करने का प्रोसीजर ये है कि apply करेंगे, अप्लाई now का ऑप्शन नीचे मिल जाता है, उसको क्लिक करिएगा। तो अगर आपका एयरटेल thanks application में के वाई सी किया हुआ तो डिटेल खुद ब खुद यहाँ पर आ जाएगा। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर डिटेल आ गया, आपको यहाँ पर कुछ भी भरने की जरूरत नहीं है, सारा डिटेल यहाँ पर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक कंडीशन मेरे को आ रहा है कि service is not available here, try another pin code. मतलब यह है कि मेरे एरिया का जो पिन कोड है यहाँ पर ये सर्विस अवेलेबल नहीं है, मतलब ये कार्ड यहाँ पर डिलीवर नहीं किया जाएगा, तो आप जो है दूसरा पिन कोड ट्राई करिए, ऐसा बोल रहा है। तो आप अपना एक बार पिन कोड यहाँ पर डालिएगा, ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये ऑफर मिल जाता है तो यहाँ पर आसानी से आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। टर्म एंड कंडीशन करके सबमिट एप्लीकेशन कर दीजिएगा।
थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन आपसे पूछा जाएगा, आप अगर डिटेल सही सही डाल देते हैं तो कार्ड जो है अप्रूव्ड होने का चांस ज़्यादा है। तो बोलने का मतलब यह है कि पहले यहाँ पर सिर्फ Axis bank Airtel credit card दिखता था, अभी जो है H D F C bank, S B I सभी कार्ड यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। आपको जो भी अच्छा लगे आप एक बार अप्लाई करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा।